बदलते मौसम में वायरल फीवर तेज़ी से लोगों को अपना शिकार बनाता है। कई बार लोगों को इसे समझने में काफ़ी वक्त लग जाता है, तब तक यह शरीर पर पूरी तरह से काबू पा चुका होता है। आज हम आपको वायरल फीवर से बचने के कुछ घरेलू उपाय बताने वाले हैं, जिन्हें जानना आपके लिए जरूरी है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मौसम बदलते ही कई लोग वायरल फीवर यानी मौसमी बुखार की चपेट में आ जाते हैं। यह बुखार कई तरह के संक्रमणों के कारण होता है और हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता पर हमला करता है, जिससे शरीर में संक्रमण बहुत तेजी से बढ़ता है। हालांकि कुछ चीज़ों का सेवन करने से आप इस समस्या से राहत पा सकते हैं। तो आइए आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही घरेलू चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें अपनाकर आप वायरल फीवर से राहत पा सकते हैं। नंबर वन, धनिए की चाय का सेवन करें। वायरल फीवर से राहत दिलाने में धनिए की चाय का सेवन काफ़ी हद तक कारगर हो सकता है। धनिए के बीज एंटीबायोटिक्स के साथ साथ कई विटामिन से समृद्ध होते हैं, जो वायरल संक्रमण से लड़ने की शक्ति देने और रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूती प्रदान करने में सहायक हो सकते हैं। वायरल फीवर से राहत के लिए एक गिलास पानी में एक बड़ी चम्मच धनिए के बीज डालकर इसे उबाल लें। अब इसे छानकर इसमें स्वाद अनुसार शहद मिलाएं और फिर इसका सेवन करें। नंबर टू, तुलसी का काढ़ा पिएं। तुलसी की पत्तियों में एंटीबायोटिक गुण पाया जाता है, जिससे वायरल फीवर को रोकने में मदद मिलती है। इस समस्या से राहत पाने के लिए आधी चम्मच लौंग के पाउडर को करीब 20 साफ तुलसी के पत्तों के साथ एक लीटर पानी में डालकर उबाल लें और फिर छानकर इसका सेवन करें। वायरल फीवर होने पर इस काढ़े का हर दो या तीन घंटे पर सेवन करें। यकीनन इससे आपको काफी आराम मिलेगा। नंबर थ्री, लहसुन का करें सेवन। लहसुन एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुणों से समृद्ध होता है, जो धीरे धीरे वायरल फीवर को खत्म करने का काम करते हैं। इसके साथ ही रोग प्रतिरोधक क्षमता को बेहतर बनाने में भी मदद करता है। राहत के लिए एक कप पानी में लहसुन की बारीक कटी हुई दो तीन कलियां डालें और कुछ मिनट तक पानी को उबलने दें। अब पानी को छान लें और हल्का ठंडा होने पर चाय की तरह इसका सेवन करें। नंबर फोर, हल्दी और सौंठ का पाउडर आएगा काम। हल्दी और सौंठ दोनों में एंटीऑक्सीडेंट गुण मौजूद होते हैं, जो वायरल फीवर से जल्दी छुटकारा दिलाने में मदद कर सकते हैं। इस समस्या से राहत पाने के लिए सबसे पहले एक कप गर्म पानी में एक चुटकी काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटी चम्मच सौंठ और थोड़ी सी चीनी मिलाएं और फिर इसे ठंडा करके इसका सेवन करें। निश्चित तौर पर वायरल फीवर से पीड़ित व्यक्ति को इसके सेवन से काफी आराम मिलेगा। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिन्हें अपनाकर आप वायरल फीवर से राहत पा सकते हैं। ये घरेलू उपाय आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।